पत्रकार बंधुओं को मेरा नमस्कार। आज बहुत प्रसन्नता के साथ आप लोगों को सूचित करना है कि समाजवादी पार्टी के पूर्व राज्य मंत्री, राजकीय निर्माण निगम के डिप्टी चेयरमैन रहे आदरणीय श्री संदीप शुक्ला जी AAM ADMI PARTY परिवार में शामिल हो रहे हैं। पिछले दिनों दिल्ली सरकार की arvind kejriwal जी की नीतियों से प्रभावित होकर शिक्षा के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में, बिजली पानी के क्षेत्र में जो काम AAM ADMI PARTY ने किया है उससे प्रभावित होकर बहुत सारे नेता अलग-अलग दलों से AAM ADMI PARTY परिवार में शामिल हुए हैं। उसी कड़ी में आज एक महत्वपूर्ण नेता जिनका ताल्लुक सुल्तानपुर जनपद से, गृह जनपद जो हमारा है वहां से भी है, और समाजवादी पार्टी में राज्य मंत्री रह चुके हैं जब उनकी सरकार थी सपा की, AAM ADMI PARTY परिवार में शामिल हो रहे हैं। मैं इनका हृदय की गहराइयों से स्वागत अभिनंदन करता हूं और मैं अनुरोध करूंगा संदीप शुक्ला जी से कि वो अपने विचार आप लोगों के समक्ष रखें।
हमारे नेता माननीय Rajya Sabha सांसद डॉक्टर sanjay singh जी, यहाँ पर उपस्थित पार्टी के अन्य नेतागण, पत्रकार बंधुओं, आज अपने नेता माननीय डॉक्टर सं-, माननीय sanjay singh के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी छोड़कर हम AAM ADMI PARTY में शामिल हुए। इनकी नीतियां उत्तर प्रदेश के दिल्ली सरकार के मुखिया एवं AAM ADMI PARTY के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय kejriwal जी की नीतियां, इस पार्टी की नीतियां, इनसे सबसे प्रभावित होकर शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, और यहाँ तक कि सेकुलरिज्म की लड़ाई जो लड़ी जा रही है, हिंदुस्तान की आज जो सबसे अहम लड़ाई बन गई है, सेकुलरिज्म की लड़ाई, किसानों की लड़ाई, गरीबों की लड़ाई, सबकी लड़ाई, जो मज, जो आज मजदूर है उनकी लड़ाई, जो बेबस है बेसहारा है उसकी लड़ाई, जो कमज़ोर है उसकी लड़ाई, उसमें AAM ADMI PARTY पूरे हिंदुस्तान में आज भाजपा एक तरफ है और AAM ADMI PARTY एक तरफ है। लोगों ने कहना शुरू कर दिया विकल्प के रूप में आज AAM ADMI PARTY को दिखाई दे रही है हिंदुस्तान में। तो उस प्रेरणा से प्रभावित होकर उत्तर प्रदेश में हमारे नेता माननीय sanjay singh जी पिछले एक वर्ष से लगातार जिस तरह से वहाँ आंदोलन, जन आंदोलन खड़ा किए हुए हैं, उससे प्रभावित हुए होकर कि उत्तर प्रदेश में एक विकल्प मिला है। आज लोग भाजपा से आहत हैं, वो सांप्रदायिकता की आड़ में सांप्रदायिक ताकतें वहाँ जाति धर्म का विद्वेष कर कर मंदिर मस्जिद का नाम लेकर लड़ाने का काम कर रहे हैं। पिछले कई वर्षों से वहाँ पे जो काम चल रहा है, वहाँ पे एक विकल्प के तौर पर AAM ADMI PARTY उभरती हुई जो दिखी है। ना तो कांग्रेस विकल्प बन पाई थी, ना समाजवादी पार्टी विकल्प बन पाई, क्योंकि इसके लिए मेहनत करना होगा, जन जन तक जाना होगा, किसानों तक, मजदूरों तक, जो भी कमजोर है उनकी लड़ाई लड़ने के लिए घर घर जाके वहाँ लड़ाई लड़नी होगी। उस काम में माननीय सांसद sanjay singh जी ने जो काम एक साल में किया, उससे प्रभावित होकर हम आज AAM ADMI PARTY में आए हैं। हमें लगा कि यहाँ पे लड़ाई लड़ी जा सकती है, यहाँ पे आंदोलन किया जा सकता है। भाजपा को हराने के लिए आज उत्तर प्रदेश में, पूरे देश में, लेकिन मैं उत्तर प्रदेश की इसलिए बात कर रहा हूँ कि मैं उत्तर प्रदेश की राजनीति करता हूँ। उत्तर प्रदेश में विकल्प बनी है AAM ADMI PARTY। लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि अगर कोई विकल्प बन सकता है भाजपा का, कोई भाजपा को सत्ता से बाहर कर सकता है, तो केवल एक विकल्प AAM ADMI PARTY है। घर में बैठकर लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती है, निकलना होगा, मेहनत करना होगा, जिलों जिलों की गली गली में, गांव गांव में, किसानों मजदूरों तक जाना होगा और वो काम AAM ADMI PARTY ही कर सकती है। इसके साथ एक आज सांप्रदायिकता का खतरा जो है, जो सेकुलरिज्म हमारे देश में खत्म होने की कोशिश करने के, हिंदुत्व का नारा देकर, धर्म का नाम नारा देकर, मंदिर मस्जिद की लड़ाई करा के देश को विभाजन करने की जो कोशिश की जा रही है, वो नए नए कानून रोज बनाए जा रहे हैं। यहाँ पे देश में समस्या क्या है उसको गुमराह करने के लिए कभी कोरोना के नाम पर सबसे ज्यादा कोरोना दिल्ली में हो जाता है, भाजपा शासित राज्यों में सब अमन चैन है बताया जाता है, और आज भाजपा शासित राज्यों में हालत बद से बदतर है। वहां पे आर्थिक स्थिति चरमरा गई है, जो अर्थव्यवस्था माइनस ट्वेंटी टू पहुंच चुकी है और जो कभी प्लस टेन हुआ करती थी, प्लस नाइन हुआ करती थी। तो देश की अर्थव्यवस्था पर संकट है, देश की कानून व्यवस्था पर संकट है, हमारी सीमाएं सुरक्षित नहीं हैं उस पर संकट है। उन सब को गुमराह करने के लिए, उन सबको आंख मूंदने का काम कराई है भारतीय जनता पार्टी ने कि आप लोग आंख बंद कर लीजिए और देश में कोरोना का संकट ले आए, देश में ऐसी चीजें लाएंगे समय समय पर कि हमको भ्रमित करने का काम कर रही भारतीय जनता पार्टी। उन सब की लड़ाई लड़ने के लिए AAM ADMI PARTY उत्तर प्रदेश में लड़ाई लड़ रही है। और हम आज संकल्प लेते हैं कि AAM ADMI PARTY में शामिल होने के बाद घर घर गांव गांव की लड़ाई को हम एक जन आंदोलन का रूप माननीय संसद sanjay singh के नेतृत्व में जो चल रहा है उसको आगे बढ़ाने का काम 24 घंटे मेहनत करके हमको बिल्कुल पूरे तन मन धन के साथ काम करने, काम करेंगे, लड़ाई लड़ेंगे। हमें उसको लड़ाई आगे बढ़ाकर, सत्ता की लड़ाई AAM ADMI PARTY नहीं लड़ती है, ये हमें विश्वास है। इस लड़ाई विश्वास से प्रेरित होकर AAM ADMI PARTY में आए कि हमें सत्ता नहीं संघर्ष की बात करनी है। जब संघर्ष करेंगे तभी यहाँ के उत्तर प्रदेश के लोगों का कल्याण होगा। बहुजन समाज पार्टी भारतीय जनता पार्टी के साथ मिल चुकी है, पूरा प्रदेश जानता है। समाजवादी पार्टी कभी भी जो नेताजी माननीय मुलायम सिंह जी नेतृत्व में सड़क से संघर्ष, संसद तक का संघर्ष करती रही, वो खोती जा रही है, वो संस्कृति विलीन हो गई है। तो सपा बसपा दोनों की स्थिति आए हैं, तो भाजपा को विकल्प कौन बनेगा? कांग्रेस की हालत यह है कि माननीय प्रियंका गांधी जी केवल पिकनिक के रूप में वहां जा करने जाती हैं, साल में एक बार, छह महीने में एक बार, और अब सुनाई पड़ रहा है 28 दिसंबर को जाएंगे स्थापना दिवस मनाने, जो कि अभी लंबा समय है। तो वो पिकनिक सैर सपाटा करने काम कर रहे हैं। तो विकल्प कौन है? विकल्प केवल AAM ADMI PARTY है। तो संक्षिप्त में हम यही बात रखना चाह रहे हैं कि इस विकल्प को मजबूत करते हुए पूरे प्रदेश में संघर्ष करने का काम और आंदोलन, जन आंदोलन खड़ा करने का काम माननीय सांसद sanjay singh के नेतृत्व में, माननीय kejriwal जी के नेतृत्व में जो भी होगा, जो निर्देश प्राप्त होंगे हमको, उसको उस मुहिम को आगे बढ़ाने में कोई कोर कसर नहीं रखेंगे, लड़ाई लड़ेंगे। धन्यवाद।
धन्यवाद संदीप जी। आ, इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण मामला सामने आया है, घोटाला सामने आया है, जो आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहूँगा। और योगी आदित्यनाथ जी की सरकार के बारे में मैं बार-बार कहता हूं कि आदित्यनाथ जी की सरकार में अपराधीकरण भी है, गुंडा राज भी है, जंगल राज भी है और इसके साथ-साथ भ्रष्टाचार भी चरम पर है। ये आप देखिए, एक मामला आज सामने आया है। कोरोना की महामारी में फर्जीवाड़ा कैसे किया जा सकता है, ये आदित्यनाथ का मॉडल है, ये आदित्यनाथ सरकार का मॉडल है। बरेली से यह खबर प्रकाशित हुई है जिसमें कोरोना की महामारी के दौरान भी फर्जीवाड़ा कैसे किया जा सकता है, ये आपको देखने को मिलेगा। और ये खबर क्या कह रही है? ये खबर ये कह रही है कि व्यक्ति नहीं, उसका नाम नहीं, नंबर मौजूद नहीं, ना व्यक्ति मौजूद, ना नाम मौजूद, ना नंबर मौजूद, ना अता मौजूद, ना पता मौजूद, लेकिन उसकी जांच हो जाती है आदित्यनाथ जी के राज में। आदित्यनाथ की सरकार भूत का जांच कर रही है। भूतों की जांच आपने सुना है? नहीं सुना है तो आदित्यनाथ के राज में जाके देखिए। भूत का कोरोना टेस्ट कैसे हो सकता है, वो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उत्तर प्रदेश चले जाइए, भूत का कोरोना टेस्ट वहां पे हो जाएगा। ये तो सिर्फ एक जिले में पकड़ा है नौ सौ छप्पन लोगों को। पूरे उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों में जैसे इन्होंने कोरोना घोटाला किया, इसी तरीके से इन्होंने ये घोटाला किया है, भूत जांच घोटाला। यानी इंसान मौजूद नहीं, उसकी कोरोना की जांच भी हो गई और उसकी रिपोर्ट भी दर्शा दी गई और किट तोड़ के फेंक दी गई। Zero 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 number लिख दिया गया। बोले साहब मोबाइल नंबर क्या है? बोले zero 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 zero, ये मोबाइल नंबर है। ये आदित्यनाथ जी के सरकार में काम हो रहा है। जो जीरो सरकार है वो जीरो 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 वाले नंबर पे जांच कर दे रही। किसकी? भूत की जांच। वाह आदित्यनाथ जी, शमशान में दलाली खाई आप लोगों ने, आपदा में अवसर तलाश लिया आप लोगों ने। आठ सौ रुपए का ऑक्सीमीटर पांच हजार रुपए में खरीदा गया उत्तर प्रदेश के अंदर। पचहत्तरों जिलों का घोटाला मैंने खोला था। सोलह सौ रुपए में मिलने वाला थर्मोमीटर तेरह हजार रुपए में उत्तर प्रदेश के अंदर खरीदा गया। पीपी किट का घोटाला हुआ। हेमाटोलॉजी एनालाइजर जो डेढ़ लाख रुपए का जेम पोर्टल पे है वो तीन लाख तीस हजार रुपए में आदित्यनाथ की सरकार ने खरीदा। और जब हम लोगों ने इस पर सवाल उठाया तो एक एसआईटी बना दी गई। एसआईटी आज उत्तर प्रदेश में सफेद हाथी बन गई है, सुरक्षा कवच बन गया आदित्यनाथ सरकार का। कोई भी मामला हो उसमें एसआईटी बना दो, निकलना कुछ नहीं है उस एसआईटी से। अब मैं तो कह रहा हूं आदित्यनाथ जी से, शिक्षक भर्ती घोटाले में आपने एसआईटी बनाया, कुछ नहीं निकला। कोरोना के किट के घोटाले में आपने एसआईटी बनाया, कुछ नहीं निकला। इंद्रकांत त्रिपाठी मामले में आपने एसआईटी बनाया, कुछ नहीं निकला। आपने कानपुर कांड में एसआईटी बनाया, आपने हाथरस कांड में एसआईटी बनाया। तो इन एसआईटीज में क्या निकला है, कितना उसका परिणाम सामने आया है, इसकी जांच करने के लिए एक एसआईटी बना दीजिए। अब सारे एसआईटी का परिणाम क्या है, इसकी जांच करने के लिए एक एसआईटी बना दीजिए आप।
ना किसी को जेल हुई, ना किसी को रिकवरी हुई, ना किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई हुई, ना किसी पे कोई एफआईआर हुआ। कोरोना की जांच हो रही है, एसआईटी बन गई। इसकी जांच कौन करेगा जो भूत जांच घोटाला किया है आपने? क्या कहते हैं? कहते हैं उत्तर प्रदेश में सब चंगा है आदित्यनाथ जी के राज में। अब सब चंगा कैसे है ये पता चल गया। जब आप जांच करेंगे ही नहीं, no testing no corona, no महामारी, नो खतरा, सब मजे में चल रहा है। तो कोरोना नियंत्रण में आदित्यनाथ की सरकार पूरी तरीके से फेल साबित हुई है। और उसका मॉडल यह है कि ऑक्सीमीटर में घोटाला करो, थर्मोमीटर में घोटाला करो, पीपीई किट में घोटाला करो, हेमाटोलॉजी एनालाइजर में घोटाला करो, हर एक चीज में घोटाला करो, और जांच के नाम पर भूत की जांच करके zero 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 number लिखकर जीरो वाली सरकार, आदित्यनाथ वाली सरकार ने एक महाघोटाला किया है कि कोरोना की महामारी में भी उत्तर प्रदेश के पचहत्तरों जिलों में जांच कागजों में हो गई, किट तोड़ के फेंक दी गई, ना इंसान का पता, ना नाम का पता, ना नंबर का पता। तो ये आप लोगों के सामने मुझे रखना था कि आदित्यनाथ जी का कोरोना से लड़ने का उत्तर प्रदेश में मॉडल क्या है। अब आप लोगों के कोई प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हैं।
ये केवल एक जिले का घटना की घटना है,
इसमें सिर्फ एक जिले की घटना है, लेकिन ये पचहत्तरों जिलों में कांड हुआ है।
कितना का
आपको याद होगा मथुरा आगरा का एक मामला आया था जिसमें डॉक्टर किट तोड़ तोड़ के फेंक रहा था और नाम चढ़ा रहा था। वो वीडियो भी है, कहेंगे आप तो दिखा दूंगा। उसमें नाम लिखकर चढ़ा दिया गया और जांच हो गई आपकी, ना आपका पता, ना नंबर का पता, ना नाम का पता, इंसान मौजूद नहीं। तो ये भूत जांच घोटाला आदित्यनाथ जी के राज में सामने आया है। मैं चाहूंगा कि आज आदित्यनाथ जी से आप लोग सवाल कीजिए, उनसे पूछिए कि क्या आप ऐसे कोरोना से महामारी से लड़ेंगे? ये आप कर रहे हैं? इंसानियत को, मानवता को शर्मसार कर रहे हैं। मानव जाति के इतिहास में जो सबसे बड़ा संकट आया उसके साथ इस तरह से आप खिलवाड़ कर रहे हैं। कोई सरकार ऐसा कर सकती है? इसमें उन्होंने एक आदेश जारी कर दिया, तीन हजार लोगों की जांच प्रतिदिन करो। अधिकारी जुट गए जांच करने में। आदित्यनाथ जी ने कह दिया ऐसे करो, बता दिया, बोले साहब तीन हजार आदमी की जांच हम लोग नहीं कर सकते। बोले भूतों की कर दो, तो भूतों की कर दिया।
तो इसलिए इसको आप लोग देखिए, ये बहुत गंभीर मामला है कि किस तरह से इंसान की जिंदगी के साथ और कोरोना की महामारी में आदित्यनाथ की सरकार खिलवाड़ कर रही है।
संजय
संजय जी, पहले भी आपने आरोप लगाए थे, लेकिन वित्त मंत्री कह रहे हैं कि उस समय ऑक्सीमीटर कीमत, पीपीई किट की कीमत उस समय वही थी जिस समय खरीदे गए थे, उसके बाद रेट डाउन हुआ, तो अब जो आरोप लगा रहे हैं वो उस तरह से नहीं है।
मुझे शुरू से लेके आज तक तेरह हजार रुपए वाला थर्मोमीटर खरीद के आप दिखा दीजिए। पहले दिन सबसे कोरोना शुरू हुआ तब से लेके आज तक, मैं आज तक की बात कर रहा हूं, आदित्यनाथ जी से एक रेट दिखवा लीजिए आप जिसमें तेरह हजार का थर्मोमीटर मिला हो, एक रेट दिखवा दीजिए आप, मैं अपने सारे आरोप वापस ले लूंगा। आप ऐसे झूठ बोलते हैं, खुलेआम झूठ बोलते हैं। अरे भाई, ऑक्सीमीटर तो तीन तीन सौ चार चार सौ रुपए में मिल रहा है। मैं तो कह रहा हूं चलो सरकारी रेट आठ सौ रुपए मान लो, पांच हजार में आपने खरीदा है उसको, पांच हजार में खरीदा है और सोलह सौ रुपए में थर्मोमीटर मिल रहा है। चलो जब बहुत महंगा रहा होगा तो तीन हजार का रहा होगा, शुरुआत में रहा होगा मान लिया पांच हजार का रहा होगा, तेरह हजार का कब था मुझे दिखा दीजिए आप। और कब ऑक्सीमीटर पांच हजार का था, शुरू से लेकर आज तक मैं पूछ रहा हूं। चलिए आज तो डाउन हो गया, उनकी बात आप कह रहे हैं। जब ये खरीदारी हुई तो पांच हजार और तेरह हजार में कहां मिलता था ऑक्सीमीटर और थर्मोमीटर, मुझे दिखा दीजिए आप। ये शमशान में दलाली खाने वाले लोग हैं, आपदा में अवसर तलाशने वाले लोग हैं, जो मैं पहले दिन से कह रहा हूं वो बात फिर से दोहरा रहा हूं।
संजय जी, आज प्रधानमंत्री भी उत्तर प्रदेश के दौरे पर हैं, वाराणसी जा रहे हैं, देव दीपावली में शामिल होंगे। उनसे आपके कुछ सवाल उत्तर प्रदेश में।
देखिए, देश के किसानों की दीपावली बर्बाद करके मोदी जी अगर सोच रहे हैं कि वो दीपावली का पर्व मनाएंगे, तो जिन किसानों के घरों में आज अंधेरा है, जो किसान अपने फसल का दाम पाने के लिए इस ठंड के महीने में पानी की बौछार झेल रहा है, लाठियां खा रहा है, आंसू गैस के गोले बर्दाश्त कर रहा है, सड़कें खुदवा दे रहे हो आप, मुकदमे लिख रहे हो उनके ऊपर, लाठियों से पीट रहे हो, उसकी क्या दीपावली रह गई? और देव दीपावली, देवता भी देख रहा है कि किस तरह से आप दीपावली का मजाक उड़ा रहे हैं। किसान के घर का दिया बुझा के किसान के घर में लोग मर रहे हैं, देश का किसान आत्महत्या करने के लिए मजबूर है, कर्ज के तले दबा हुआ है, उसको फसल का दाम नहीं मिल रहा है, सड़क पर आंदोलन करने पे उसको पीटा जाता है। एक किसान की कल मौत भी हो गई। एक किसान आंदोलन में बैठे थे, उनके बेटे सुखबीर सिंह जी सीमा पर शहीद हो गए। kisan andolan में है, बेटा सीमा पर शहीद हो रहा है और प्रधानमंत्री जी कभी हैदराबाद नौटंकी करने चले जाते हैं, कभी बनारस चले जाते हैं, कभी उनके मुख्यमंत्री निगम के प्रचार में चले जाते हैं, कभी देश के गृह मंत्री निगम के प्रचार में, उनके लिए निगम का प्रचार जरूरी है। देश के करोड़ों किसानों का दर्द जरूरी नहीं है, देश के करोड़ों किसानों की तकलीफ जरूरी नहीं है।
संजय संजय जी, अगर किसानों को सही दाम नहीं मिल रहा है तो ज़्यादा दूरी दिल्ली और हरियाणा पंजाब की नहीं, लेकिन दिल्ली के अंदर में देखा जाए तो सब्जी से लेकर के राशन के सामानों में जो उफाल देखने को मिल रहा है, जो महंगाई देखने उसको क्या कहेंगे?
मैंने आपको क्या कहा था, आप मेरी बात को याद कर लीजिए। मैंने कहा था ये तीन बिल, और पार्लियामेंट में मैंने इसके लिए माइक जब तोड़ा था तो मुझे निलंबित किया गया। आज तो आप किसानों की हड्डियां तोड़ रहे हैं, आपकी सरकार को कौन निलंबित करेगा? तब तो भाजपा ही बहुत रो रहे थे कि माइक तोड़ दिया, माइक तोड़ दिया sanjay singh ने। और जो बूढ़े बुजुर्ग बुजुर्ग किसानों को आप उन लाठियों से पीट के उनकी हड्डियां तोड़ दे रहे हैं, आपकी सरकार को कौन निलंबित करेगा? महंगाई, कालाबाजारी, जमाखोरी को बढ़ावा देने वाला यह बिल है। कैसे? आपने इसमें लिख दिया असीमित भंडारण की छूट, यानी सस्ते में आलू, सस्ते में प्याज, सस्ते में फल, सस्ते में सब्जी, सस्ते में गेहूं, सस्ते में चावल, सस्ते में दाल, सस्ते में मक्का किसान से बड़े-बड़े पूंजीपति खरीदेंगे, उसको बड़े-बड़े भंडारण में, स्टोरेज में अंदर रखेंगे और जब बाजार में उसकी कमी हो जाएगी तो महंगे दामों में उसी किसान के बेटे को बेचेंगे। यह है इस बिल में लिखा। इस बिल में एमएसपी नाम का एक शब्द भी कहीं नहीं लिखा। कहते हैं प्रधानमंत्री जी ने भाषण दे दिया इसलिए आप लोग मान लीजिए कि एमएसपी मिल जाएगी। अरे भाई, प्रधानमंत्री जी ने तो कहा था दो करोड़ रोजगार मिलेगा, फिर कह दिया जुमला है। प्रधानमंत्री जी ने कहा था जीएसटी से आजादी मिलेगी, फिर कह दिया जुमला है। प्रधानमंत्री जी ने कहा था खाते में पंद्रह लाख आएगा, फिर कह दिया जुमला है। प्रधानमंत्री ने कहा था कि हम देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करेंगे, काला धन लाएंगे, फिर कह दिया जुमला है। अब अगर आपने कानून में एमएसपी नहीं लिखा, कल को आप कह देंगे वो तो जुमला था। तो किसान पे हमला और बोलो जुमला, तो तुम्हारे जुमलों में अब लोग आने वाले नहीं हैं। आप उसमें दिखाइए कि बिल के अंदर कहां पर एमएसपी की गारंटी लिखी हुई है, क्योंकि अगर किसी किसान को एमएसपी नहीं मिलेगी, वो जज के सामने जाएगा तो जज साहब पूछेंगे कि आप बताइए बिल में कहां एमएसपी की गारंटी लिखी हुई है, कहां न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी लिखी हुई है। किसान अगर कहेगा जज साहब आपने नहीं सुना, प्रधानमंत्री जी ने बहुत अच्छा भाषण दिया था, तो उनकी याचिका को पकड़ेंगे, उठा के कूड़ेदान में डाल देंगे। बिल से एमएसपी मिलती है, कानून से एमएसपी मिलती है, मोदी जी के भाषण से एमएसपी नहीं मिलती। मोदी जी तो भाषण बहुत अच्छा दे लेते हैं, वो तो अंतर्राष्ट्रीय, वो तो नाले गैस से चाय भी बनवा देते हैं, उनका तो, उनकी तो लीला अपरंपार है।
थाली बजवा के कोरोना मिटा देते हैं, आपको नौ मिनट अंधेरे में रख के कोरोना दूर कर देंगे। उनका तो खैर वो तो भगवान है, वो तो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन फिल, फिलहाल बिल में जब तक नहीं रहेगा तब तक एमएसपी नहीं मिलेगी।
तो किसानों का क्या कहना है कि बिल वापस नहीं
धन्यवाद।
सर ये शुक्ला जी की भूमिका यूपी में क्या रहेगी?
होगा तब तक ये।
ये हम लोग अभी मिल बैठ के तय करेंगे, कुछ चीज़ें हमने तय की है, जब उसकी घोषणा करेंगे तो आपको।